नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, स्लैब में हम लोग जो chair प्रोवाइड करते हैं, जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल सही सुना आपने। जब हम reinforcement देते हैं अपने छत ढलाई के लिए तो उसमें हम लोग chair डालते हैं। अब आप समझते होंगे chair मतलब तो होता है कुर्सी, मतलब कि बैठने वाला चीज़। तो जी हाँ फ्रेंड्स, लगभग लगभग आप जो है वो सही समझ रहे हैं, chair उसी बैठने का ही काम आता है इस reinforcement के लिए भी। दोस्तों किस तरह से, चलिए मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों अगर आप सबसे पहले जान लीजिए chair का हम लोगों को कहाँ पे ज़रूरत पड़ता है। तो chair का दोस्तों उस जगह पे ज़रूरत पड़ता है जहाँ पे हमारा जो reinforcement है दो लेयर में हो। जैसे देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए, इस केस में देख सकते हैं कि दो लेयर में दोस्तों आपको reinforcement मेश दिखेगा, एक नीचे में और एक ऊपर में। तो chair का यहाँ भी काम है दोस्तों कि जो ऊपर वाला हमारा सरिया है, ऊपर वाला जो reinforcement है दोस्तों, टॉप reinforcement बार है जो, उसको रेस्ट देना है। रेस्ट कहने का मतलब है हम लोग जिस तरह से chair पे बैठते हैं दोस्तों, एक स्थिर हम लोग को जगह मिल जाता है, वहाँ से हम लोग हिलना नहीं चाहते हैं। तो उसी तरह से उसी काम के लिए दोस्तों यहाँ पे reinforcement में भी हम लोग chair लगाते हैं दोस्तों। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं ये भी जान लीजिए दोस्तों। इसका फ़ायदा, आप पहला फ़ायदा तो देख रहे हैं कि ये जो दो लाइन है, एक नीचे में है और एक ऊपर में है, दोनों मेस को दोस्तों, दोनों जो reinforcement का जाली है उसमें ये गैप बरकरार रखता है। पहला फ़ायदा हो गया। दूसरा फ़ायदा ये है दोस्तों कि आप जब इसमें कंक्रीटिंग करेंगे, जब हम लोग जो है वो कंक्रीट इस पे डालेंगे, तो क्या होगा कि हमारा पहला सरिया और दूसरा सरिया, पहला सरिया कहने का मतलब है जो निचला लेयर है और जो ऊपर का लेयर है दोस्तों, दोनों में एक बढ़िया सा डिस्टेंस बना हुआ रहेगा, स्थिर रहेगा हमारा reinforcement, और हम लोग आसानी से जो है वो कंक्रीटिंग का काम जो है वो कर सकते हैं। और जो कंक्रीट रहेगा दोस्तों, कंक्रीट तभी सक्सेसफुल माना जाता है जब reinforcement के चारों साइड वो आ जाए। इसीलिए हम लोग कवर ब्लॉक का भी इस्तेमाल करते हैं कि नीचे में भी दोस्तों कंक्रीट जाना चाहिए, इसीलिए हम लोग कवर ब्लॉक का भी इस्तेमाल करते हैं। तो इसलिए दूसरा फायदा हम लोग देख लिए। तीसरे फायदा की अगर बात कर लेते हैं दोस्तों, तो तीसरा फायदा यहाँ पे है कि जब हमारी छत की ढलाई होना स्टार्ट होगा दोस्तों, तो क्या होगा कि लेबर होंगे वो इस reinforcement पे चलेंगे, जो हमारा मशीन होगा जैसे वाइब्रेटर मशीन हो गया, वो इस reinforcement पे चलेगा दोस्तों। तो उस केस में दोस्तों एक सरिया दूसरे सरिया से चिपक ना जाए, और फिर एक सरिया दूसरे सरिया से दोस्तों चिपक जाएगा तो फिर उतना फ़ायदा हम लोग नहीं ले पाएंगे डबल मेश का, जितना इस chair की मदद से हम लोग अभी ले पाएंगे। तो आप देख रहे हैं ये तीन कंडीशन आपने देख लिया दोस्तों। chair ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ छत की ढलाई में इस्तेमाल करते हैं दोस्तों जहां पे रफ फाउंडेशन होता है वहां पे बड़े-बड़े chair आप दोस्तों देखने को मिलेगा। और मैं जिस साइट पे जाऊंगा दोस्तों तो आपके लिए वहां से भी वीडियो अपलोड कर दूंगा आपके लिए। तो चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। किसी भी तरह के दोस्तों कोई भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए होगा कमेंट बॉक्स में सिर्फ एक कमेंट आप डाल देना। और साथ ही साथ दोस्तों क्या दिक्कत आ रही है अगर आप घर बनवा रहे हैं या फिर घर बनवाने की सोच रहे हैं, तो बहुत से लोगों को कुछ ना कुछ दिक्कत आती है। टेक्निकल दिक्कत की मैं बात कर रहा हूँ, मैं फाइनेंशियल दिक्कत की बात नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों टेक्निकल दिक्कत जो भी है वो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके उसका आंसर ले सकते हैं। और chair क्यों देते हैं, कहाँ पे देते हैं, किस लिए देते हैं, मुझे लगता है अब आपसे कोई भी पूछेगा, अगर आप फ्रेशर Civil Engineer भी है, क्योंकि बहुत सारे Civil Engineer भी हमारे चैनल को देखते हैं, तो आप इस चीज़ को आप आंसर कर पाएंगे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, धन्यवाद।